नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो आज इन्वेस्ट करो कल आराम करो कंसेप्ट के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले दो बड़े मल्टीबैगर स्टॉक के बारे में, जो पहला स्टॉक है CDSL यानी central depository services India limited और जो दूसरा स्टॉक है BSE स्टॉक लिमिटेड। तो यहाँ पे देखा जाए तो जो दोनों स्टॉक है यहाँ पे सेम सेक्टर से बिलोंग करते हैं। यहाँ पे स्टॉक मार्केट का दोनों कंपनियों का बिजनेस है और आने वाले समय में स्टॉक मार्केट बहुत ही बड़ा बनने वाला है इंडिया में, क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ पे पैसा लगा रहे हैं। तो इस दोनों कंपनी के लिए दो बड़े breaking news है, उसमें से एक न्यूज़ है यहाँ पे निगेटिव न्यूज़ है एक कंपनी के लिए, और एक जो न्यूज़ है यहाँ पे दोनों कंपनी के लिए बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। गौतम अदानी जी ने यहाँ पे बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया है। तो क्या स्टेटमेंट दिया, आगे जाके जो न्यूज़ का पॉजिटिव इम्पैक्ट इन दोनों कंपनी के ऊपर कैसे हो सकता है, पूरे डिटेल में देखने वाले। लेकिन वीडियो के स्टार्ट में disclaimer देना चाहूँगा, कोई भी स्टॉक लेते हैं तो खुद का स्टडी जरूर कीजिए, उसके बाद बाय सेल और होल्ड का डिसीजन ले सकते हैं। जैसे कि देखा जाए तो यहाँ पे CDSL के जो लॉन्ग टर्म के रिटर्न है यहाँ पे 400% के आसपास रिटर्न दे, लेकिन जो एक्चुअल रिटर्न स्टार्ट हुए 2020 के बाद दिए, क्योंकि 2020 के बाद स्टॉक मार्केट में बहुत सारे लोग आ गए थे। सेम यहाँ पे BSE limited के लिए इसके लॉन्ग टर्म के रिटर्न तो 59% दिख रहे, लेकिन जो एक्चुअल रिटर्न स्टार्ट हुए 2020 के बाद हुए अपने ऑल टाइम हाई से जो स्टॉक है लगभग 30% से ज़्यादा गिर गए। फिर भी यहाँ पे अच्छे रिटर्न दिख रहे BSE limited के लिए। आने वाले समय में जो BSE और CDSL है पाँच हज़ार रुपये के ऊपर जा सकता है, लेकिन आपको टाइम देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि एक या दो साल के अंदर टारगेट अच्छा हो जाएगा और आप यहाँ पे माला माल हो जाएंगे। स्टॉक मार्केट में आपको क्वालिटी स्टॉक पकड़ना है और लॉन्ग टर्म का प्लेयर बनना है, या एटलीस्ट पाँच से दस साल इंतजार करना है, तभी जाके आपको बहुत ही बड़ा यहाँ पे प्रॉफिट हो सकता है। ये तो हो गया कंपनी के बिजनेस के बारे में। तो यहाँ पे न्यूज़ को देखने से पहले एक बार लॉजिक समझ लेते हैं। जैसे कि इंडिया का पॉपुलेशन आप लोगों को पता रहेगा बहुत ही ज़्यादा है, वर्ल्ड्स यहाँ पे नंबर टू पे आते हैं यहाँ पे पॉपुलेशन में। तो यहाँ पे जैसे कि 140 करोड़ के आसपास पॉपुलेशन है 2021 के डेटा के हिसाब से। तो यहाँ पे कोई भी डेवलपिंग कंट्री के लिए पॉपुलेशन बहुत ही ज़्यादा होना यहाँ पे फ़ायदा होता है। जैसे कि चाइना यहाँ पे नंबर टू इकोनॉमी क्यों है, इनके पास बहुत ही ज़्यादा पॉपुलेशन है, प्लस यहाँ पे डेवलपिंग कंट्री है, इसके वजह से चाइना वर्ल्ड्स नंबर टू में आते हैं इकोनॉमी में। तो आगे जाके जो इंडिया है यहाँ पे इस बेस के ऊपर चाइना को और यूएस को भी टक्कर दे सकता है। तो यहाँ पे क्या है, जैसे कि फॉर द एग्जांपल कोई एक्स वाई जेड कंपनी वो या क्या करते हैं, अगर एक रुपए का प्रोडक्ट बनाएंगे और एटलीस्ट पचास परसेंट के लोगों के पास पहुंचाएंगे तो क्या होगा, उस कंपनी को सिर्फ पचास करोड़ फायदा हो जाएगा सिर्फ एक रुपए के प्रोडक्ट से। तो आप लोग सोच सकते हैं मार्केट में कितने बड़े-बड़े कंपनी कितने बड़े-बड़े प्रोडक्ट बेचे जाते हैं। तो यही फायदा होता है पॉपुलेशन ज़्यादा होने का हर एक कंट्री के लिए, कोई भी कंट्री के लिए। ये तो हो गया एक लॉजिक। जैसे कि स्टॉक मार्केट की जर्नी आप लोग देख सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक स्टॉक मार्केट में कोई ज़्यादा मूवमेंट नहीं था, लेकिन 2020 के बाद आपने देखा रहेगा स्टॉक मार्केट में बहुत ही बड़ी तेजी आई थी, क्योंकि स्टॉक मार्केट अभी धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहा है। हर कोई यहाँ पे अवेयर हो रहा है स्टॉक मार्केट रिलेटेड। पहले जो स्टॉक मार्केट को देखने का नजरिया लोगों का था अलग था, लोग market stock market sorry जो लोग थे यहाँ पे स्टॉक मार्केट को एज ए सट्टा यहाँ पे कंसिडर करते थे, लेकिन अभी लोगों की सोच यहाँ पे बदल गई है। यहाँ पे स्टॉक मार्केट के लिए यहाँ पे इन्वेस्टमेंट या फिर जॉब के लिए देखा जा रहा है। तो आने वाले समय में जितना ज़्यादा यंग जनरेशन आएगा उतनी ज़्यादा यहाँ पे स्टॉक मार्केट में तेजी आएगी। और यहाँ पे दोनों कंपनी का जो मेन बिजनेस है स्टॉक मार्केट रिलेटेड है, जैसे कि BSE एक्सचेंज के ऊपर काम करते हैं, जैसे कि बायर और सेलर ढूंढने का काम करते हैं, और यहाँ पे CDSL डिपॉजिटरी का काम करते हैं, जैसे कि आपके जो स्टॉक मार्केट के जो स्टॉक रहते हैं, जैसे कि डीमैट अकाउंट में स्टोर होते हैं, एज वेल एज यहाँ पे CDSL और एनएसडीएल के पास यहाँ पे स्टोर होते हैं। तो दोनों कंपनी के लिए जितना ज़्यादा क्लाइंट बढ़ेंगे, जितना ज़्यादा लोग आएंगे, उतना ही ज़्यादा कमीशन बढ़ेगा और आने वाले समय में कंपनी बहुत ही बड़ा यहाँ पे प्रॉफिट कर सकती है। ये तो हो गया एक लॉजिक। तो यहाँ पे न्यूज़ के ऊपर जंप कर लेते हैं। तो जैसे कि अभी वर्ल्ड नंबर वन पे कौन है इकोनॉमी में, यूनाइटेड स्टेट है, उसके बाद चाइना है, जापान है, जर्मनी है, और पाँच नंबर पे यूनाइटेड किंगडम है, कभी पाँच नंबर पे इंडिया आता है। तो आज का जो breaking news है, यहाँ पे इंडिया के जो सबसे बड़े बिजनेसमैन है गौतम अदानी जी, इन्होंने बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया है। उन्होंने बोला है 2030 तक इंडिया है वर्ल्ड्स थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन सकते। बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट है, किसी छोटे मोटे व्यक्ति ने यहाँ पे ये स्टेटमेंट नहीं दिया। इंडिया के सबसे बड़े और एशिया के सबसे बड़े आदमी है गौतम अदानी जी, उन्होंने स्टेटमेंट दिया है। तो यहाँ पे और भी डिटेल में पढ़ सकते हैं। उन्होंने बोला है यहाँ पे आने वाले समय में जो 2030 तक थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन सकते हैं, और यहाँ पे 2050 में तो जो कंपनी इंडिया है यहाँ पे वर्ल्ड सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन सकते हैं। तो सोच सकते हैं हम आने वाले समय में यहाँ पे जर्मनी को बीट कर सकते हैं, जापान को बीट कर सकते हैं और चाइना को भी बीट कर सकते हैं। यूएस को बीट करना थोड़ा बहुत मुश्किल है, लेकिन आने वाले समय में यूएस को भी बीट कर सकते हैं, ऐसा गौतम अदानी जी का कहना है। तो देख लेते हैं यहाँ पे बड़े आदमी ने बड़ा स्टेटमेंट दिया है, इसका न्यूज़ का जो असर है, ऐसा नहीं कि मंडे के दिन बाजार खुलेगा और स्टॉक यहाँ पे अपर सर्किट में भागेगा। यहाँ पे जो न्यूज़ है लॉन्ग टर्म के लिए काम करेगी। अगर इंडिया इकोनॉमी में स्ट्रॉन्ग बनेगी तो आप सोच सकते हैं अगर स्ट्रॉन्ग बनेगी तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे इंडिया का जो स्टॉक मार्केट है निफ्टी फिफ्टी भागेगा, उसके साथ जो बड़े बड़े स्टॉक है वो भी भागेंगे, BSE CDSL stock भी भागेंगे, क्योंकि स्टॉक मार्केट में ज़्यादा लोग आएंगे, यंग जनरेशन आएगा और इसका सीधा फायदा ही दोनों कंपनी के लिए हो सकता है। तो ये तो था आज का breaking news. तो आपको क्या करना है, दोनों स्टॉक के ऊपर यहाँ पे नजरें रखना है, थोड़ा थोड़ा करके एस I P में धीरे धीरे करके पैसा लगा सकते हैं। वन टाइम पैसा मत लगाए, एक बार अटक जाएंगे तो निकलना मुश्किल हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा करके एस I P में quarter to quarter result check करके पैसा लगा सकते हैं। ये तो था आज का दो सॉरी एक तो breaking news कवर कर लिया, जो दूसरा breaking news है उसको भी देख लेते हैं। जैसे कि आ, कल के दिन हमने देखा था यहाँ पे CDSL company के लिए थोड़ी बहुत दिक्कतें हो गई थी, क्योंकि वहाँ पे एक वायरस पाया गया था, जो मेलवेयर करके वायरस है वहाँ पे पाया गया था। इसकी वजह से यहाँ पे उनकी जो मशीन थोड़ी बहुत यहाँ पे ख़राब हो गई थी, ऐसा एक न्यूज़ आया था। लेकिन उन्होंने यहाँ पे ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया, यहाँ पे कोई भी घबराने की ज़रूरत नहीं, अभी यहाँ पे आगे जाके ठीक हो सकते हैं। तो ये तो थे आज के दो breaking news. अगर दोनों न्यूज़ अच्छे लगे तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।